हेलो एवरिवन कैसे हो सब आज की वीडियो में मैं बात करूँगी कैनेडा PPR की क्या ट्रेंड चल रहा है आज की डेट में कितने रिफ्यूजल आ रहे हैं और कितने क्लियर हो रहे हैं जे जानने के लिए वीडियो को जरावी स्कीप ना करें चैनल पर नए हो तो चैनल को सब बन को सब्सक्राइब जरूर कर लें इससे में मौटिवेशन मिलेगा कि आप हमारे काम को एप्टीशेट कर रहे हो और वीडियो को पूरा जूरूर देखे इस सबसे पहले बात करते हैं PR होल्डर और इमिडियट फैमिली मेंबर्स फीर होल्डर और इमिडिया फैमिली अब प्रवाइट किये जा रहे हैं सेकेंड हम बात करते हैं वर्कर की वर्कर के रिजर्ट अभी जो है प्रवाइट किये जा रहे हैं मगर कुशकु फील्ड में जो अच्छी स्पीड से प्रवाइट किये जा रहे हैं मगर अभी सभी केंडिडेट को एप्लिकेंट को रिजर्ट प PPR है, मैं कुछ files को PPR परवाइड की गई और कुछ files के refusal भी देखने को मिले, मैं आपके साथ कुछ PPR शेर करने जा रही हूँ, आप देख सकते हो जह replied case है, इन्होंने third time reply किया था, इन्होंने file अपनी लगाई थी, 25 स्थमबर को, submission confirmation इन्होंने मिला था, same day BVL and PPR इन्होंने receive की थी, 5th December को so, इन्होंने PPR जो है, 5th December को receive की इन्होंने file लगाई थी, 25 स्थमबर को, biometric हुआ था, इनका 21 October को, और PPR receive की, इन्होंने 6 December को इन्होंने file लगाई थी, 28 September को, इनका biometric हुआ था, 12 October को और same day ही, इनका medical update हुआ था, PPR इन्होंने receive की थी, 6th December को इन्होंने 28 September को अप्लाई किया था, इनका biometric 4 October को हुआ था, और medical update 13 October को हुआ BVL, PPR इन्होंने receive की, 6 December को इन्होंने 25 September को file लोगाई थी, everything updated on 5th December medical, BVL, and PPR, so जे थी आज की update, अगर आपके mind में कोई भी doubt हो, तब आप हमें comment box में comment करके पूछ सकते हो, आपके सारे स्वालों के जवाब आपको दिये जाएंगे, हमारा WhatsApp group, Telegram group जुरूर जोइन कर लें, जहांपर आपको PPR के regarding, Canada immigration के regarding सारी update प्रवाइड की जाएगी मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, थैंक्स फो वोचिंग बेदी लर्निंग झाले जाएंगे, हमारा आपको